गैस एजेंसी एक ऐसा बिजनेस है जो साल के तीन सौ पैंसठ दिन तक चलता ही रहता है। इस बिजनेस को चलने के लिए किसी भी फेस्टिवल की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन देखा जाए तो जब से प्रधानमंत्री जी के द्वारा उज्ज्वला योजना का प्रारंभ किया गया है, तब से हर घर में मिट्टी की चूल्हों की जगह पर गैस का चूल्हा ही जलाया जा रहा है। इसलिए इसकी मांग दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। यदि आप एचपी गैस एजेंसी लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको इस बिजनेस की सारी जानकारी होना चाहिए, जैसे कि इस बिजनेस को खोलने के लिए कितना खर्चा आएगा, इस बिजनेस में कितनी मार्जिन मिलती है, इस बिजनेस के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, क्या एजेंसी के लिए कुछ नियम शर्तें लागू की गई है। इन सभी सवालों को आज हम इस वीडियो में जानेंगे, वो भी कम समय में। जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि भारत में बहुत सारी नामी कंपनियां हैं, लेकिन अधिकतर लोगों का भरोसा HP gas, इंडियन गैस और भारत गैस पर देखने को मिला है। इन कंपनियों से आप एजेंसी लेकर अपना बिजनेस शुरू कर सकते हो। आज हम HP Gas की सारी जानकारी को जानेंगे। अगले पार्ट में हम भारत गैस और इंडियन गैस को कवर करेंगे। सबसे पहले आपको यह निर्धारित करना होगा कि आपको यह एजेंसी किस एरिया के अंदर खोलना चाहते हो। एचपी गैस एजेंसी के अंदर भी आपको चार क्षेत्र देखने को मिलते हैं। पहला है अर्बन क्षेत्र। आप जिस शहर के अंदर गैस एजेंसी खोलोगे उस क्षेत्र के 15 किलोमीटर के एरिया तक आप अपनी गैस सिलेंडर को बेच सकते हो। दूसरा है रूरल प्लस अर्बन, यानी यदि आप रूरल प्लस अर्बन एरिया के अंदर गैस एजेंसी खोलते हो तो आप अपने शहर के नज़दीकी गांव जो 15 किलोमीटर के दायरे के अंतर्गत आते हैं, आप वहां पर भी अपनी गैस सिलेंडर को बेच सकते हो। तीसरा है रूरल। यदि आप केवल गांव में गैस एजेंसी खोलना चाहते हो तो आप रूरल एरिया को सिलेक्ट कर सकते हो। चौथा ऑप्शन आपको दुर्गम क्षेत्र का देखने को मिलेगा। यदि आप पहाड़ी वाली एरिया में गैस एजेंसी खोलना चाहते हो तो वहाँ पर आपको दुर्गम क्षेत्र को सिलेक्ट करना होगा। इसमें से किसी एक के अंदर आपको गैस एजेंसी खोलना होगा, तभी आपको एजेंसी दी जाएगी। यदि आप एचपी गैस एजेंसी खोलना चाहते हो तो उनके द्वारा बनाए गए नियम और शर्तों का पालन करना होगा। जैसे आवेदककर्ता भारतीय नागरिक होना चाहिए, आवेदककर्ता को कम से कम दसवीं पास पढ़ा हुआ होना चाहिए। उम्र की बात करें तो इसमें 21 वर्ष से लगाकर 60 वर्ष तक का कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। आवेदककर्ता के ऊपर कोई भी पुलिस केस नहीं होना चाहिए। आवेदककर्ता के परिवार से कोई भी ऑयल मार्केटिंग कंपनी में कर्मचारी नहीं होना चाहिए। एजेंसी के लिए पुरुष और महिला दोनों इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब जानेंगे इस बिजनेस को शुरू करने के लिए हमको किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। इस बिजनेस में सबसे पहले हमको ज़मीन की आवश्यकता होगी, तभी हम अपना गोदाम और ऑफिस खोल सकते हैं। उसके बाद हमें सिलेंडर को डिलीवरी करवाने के लिए व्हीकल्स की ज़रूरत पड़ती है, तभी हमारी सर्विस फास्ट होगी। और गैस सिलेंडर को चढ़ाने और उतारने के लिए वर्कर की भी ज़रूरत पड़ती है। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए हमें तीन चार चीज़ों पर पैसे इन्वेस्टमेंट करने होंगे, तभी हम इस तरह का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। इसमें टोटल इन्वेस्टमेंट 25 लाख से लगाकर 30 लाख का होने वाला है। अब जानेंगे गैस एजेंसी खोलने पर हमको कितना प्रॉफिट मार्जिन मिलता है। आपको पता ही होगा कि दिन प्रतिदिन गैस का भाव बढ़ता ही जा रहा है। इसमें हर प्रकार का सिलेंडर अलग-अलग प्रकार का कमीशन देता है। जैसे चौदह के जी का एक सिलेंडर बेचने पर हमको इकसठ रुपये का कमीशन मिलता है। वहीं पाँच के जी का सिलेंडर बेचने पर हमें तीस रुपये का कमीशन मिलता है। इसका मतलब साफ है कि आप जितनी सिलेंडर को सेल करोगे उतना प्रॉफिट आपका ऑटोमेटिक बढ़ता जाएगा।
इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।